सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों अपनी प्राइविसी को लिके तो यार आप सभी बहुत सतर करते हों कि जब भी आप बात करते हैं इंटरनेट की तो भगया आपने लगा रखे हैं पासवर्ड कहीं पर किसे चैट कर रहे हैं तो ध्यान लगा कर रहे हैं कि कहीं कोई मैसेज लीक ना हो जाए फोटो सारी आपने सिक्शोर कर रखे हैं पासवर्ड से लेकिन अपके अपने मुबाईल फोन या फिर कंप्यूटर की सेक्रेट का क्या क्या आपने वहाँ पर इंक्रिप्शन काम में लिया है जब इस फीटोग तरी ही और मैं आपसे बात करने वाला हूँ इंक्रिप्शन के बारे में नमश्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आम देख रहे हैं टेखनीकल, गुरू जी चली शुरू करते हैं बैदे को सीरी सी बात है कि आपने online internet पे कुछ भी काम किया है, आपने सभी accounts पे लगा रखा है, बहुत ही strong password, आप सोचते हो कि आपका data है वो protected है, यहाँ पे आप जो emails भेज रहे हो, वो encrypted है, आप सारा काम जो कर रहे हो, बिल्कुल private रहते वे कर रहे हो, आपने VPN लगा लिया, सब कुछ ठीक है, लेकिन आपके computer की जो hard drive है, अगर कभी कोई आया और उसको निकाल के ले गया, और अपने computer में उसने लगा लिया, तो आपने कहां पे क्या download किया, क्या आपकी documents है, क्या आपकी files हैं, folders हैं, वो सब तो उसको मालूम चले जाएंगे, मैया चुटकी बजाते हुए, तो यहाँ पे तो security के अंदर बहुत बड़ा loophole है, या फिर अगर आपके phone की बात करता हूँ, तो अगर आपका phone किसी को unlocked मिल गया, किसी ने उसको जबरतस्ती unlock कर लिया, तो उसके बाद में phone के अंदर भी data सो ना खुला निकल के आ जाएगा, तो यहाँ पे बात नि encrypt करें, ताकि अगर वो आप नहीं हो user, तो वो बात में decrypt ना हो पाए, और कोई और इनसार उसको यूज ना कर पाए, तो यहाँ पर दोस्तों को तरह तरह की options मिलते हैं, यह option Mac में भी होता है, यह option Windows में भी होता है, Windows में bitlocker नाम की चीज़ है, Android के अंदर भी यह option है, यह drive निकाल के use करने कुशिश करेगा, तो वो उसको use नहीं कर पाए, और in fact, बहुत सारी जो portable drives आती हैं, उसके इंदर उसको खुद में inbuilt feature होता है, in fact, pen drives के इंदर भी feature होता है, hardware based encryption का, जहां पे वो अपने आपके data को गरती है, encrypt और ऐसे में जो सही user है, वो एक password के बाद ही use कर पाएगा, otherwise use नहीं कर पाएगा, लेकिन इसमें भी दिक्कत आ जाती है, अब या, for example, मानलो आपके घर में multiple users हैं, या ये मानलो कि आपका जो phone है, वो आपने एक बार उसको decrypt कर लिया, बाद दो किसी के भी हाथ में, आपसे किसी नहीं मांग लिया, अब या आपने क्य गैलरी में store किया हुआ है, क्या आपके files, folders हैं, एक बार अगर वो unlocked है, तो उसके बाद उसको कुछ खुला है, तो यहाँ पर आप दोस्तों मैं आपसे बात करता हूँ, individual file encryption की, यानि कि अगर आप चाहें, तो आप एक-एक file को भी encrypt कर सकते हैं, यहाँ भी जो tools हैं, वो बड़े आराम से जाओ, properties को change कर लो, वहाँ पे जाकर आप कर लो, उसको encrypt, लेकिन दिक्कत क्या होती है, अगर आप यह अपने user account से दुबारा खोलोगे तो बड़े आराम से खुल जाएगा बिना किसी password के, लेकिन अगर आप किसी third party tool का इस्तिमाल करते हो, तो वहाँ पे आप individually selected files, selected folders को encrypt कर सकते हो, तो यह एक सही चीज है, वरना कोई drive निकाल के ले गया ना, तो आपके online security धरी धरी रहे जाएगी, यहाँ पर दोस्तों मेरे खायल से अभी आपको समझ माय होगा encryption के बारे में, अगर आपको जानना है कि encryption आखिर काम कैसे करता है, तो मैं इसके एक वीडियो पहले बना चुका हूँ, basically funda यह है कि for example, अगर आपने किसी document के अदर कुछ भी चीज़ें लिखी है, कुछ भी अगर ओफाइल का data है, तो वो एक pattern के हिसाब से jumble up हो जाता है, और जब तक आप सही pattern क्या है, उसको unlock करने का वो नहीं डालते हो, जो कि एक password की त repeat रहेगा, तब तक वो unlock नहीं हो पाएगा, मतलब अगर किसी को file मिल भी जाए, तो उस file के अंदर का data का क्या मतलब है, वो को इंसान पता लगा नहीं पाएगा, इसलिए हम कहते हैं कि यह है encrypted और decrypt कर लिया, तो मतलब data सारा सामने आगया, जो कि आप कर लेंगे password से, तो ऐ सही बचा के सुरक्षित रूप से रखते रहेंगे, तो फलाले इस वीडियो में इतना है, यह देखने लिए आपको बहुत धन्यवाद, अगर आपको गुर्त अलब सुझाव हो तो आपने चेक मेंट करना मत भूलिएगा, अगर आपने इस वीडियो में लाइक एशेयर न आपने मत्राम!